जोहारों का सीजन नजदीक आने लगा है। इस दोरान टीम को फैक्टरी में कई सारी अन्यमित्ताय मिली, फैक्टरी में बड़े बड़े घी के ब्रैंडेड डिपे में नकली घी भरकर बाजारों में बेचा जा रहा था। जिस पर फरिदाबाद पुलिस और फूड एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट ने कारवाई कर मौके से करीब 1200 किलो घी बरामत किया है। शाम को हमें C.I.A. फरिदाबाद की तरफ से सूचना प्राप कुई थी कि उन्होंने एक घी की फैक्टरी है जो अवैद रूप से चल रही थी पल्ला शेत्र में वहाँ पे करवाई थी तो इन्होंने हमें वहाँ पे बुलाया वहाँ पे पहुचने के बाद लगबग 1200 किल गी जो की ब्रैंडिड पैकेट्स के अंदर पैक किया जा रहा था वहाँ पर बरामद हुआ इसके हमने लगबग साथ कंपनीज के ऐसे घीते जो हमने सेंपल ले लिए हैं जिसमें सारे ब्रैंडड हैं पतंजली से लेके अमूल और जितने भी बड़े-बड़े ब्रैंड है एक्ट के तहत कंपनी नहीं को नोटिस के रहा अलागी इन्पर जो कोपी राइट का मामला बनता है वो पुलिस के कारवाई है वो अपने हिसाब से इसको देखेंगे बागी और अनेक धहराओं में पुलिस ने अपनी जैसे की चार सो बीस और चार पांस धाराये हैं जो पुलिस डिपार्टमेंट और फूर्ड एंड सेफ्टी विभाग की कारवाई देर रात तक चली जिसमें टीम ने एक वर्क्शॉप पर छापा मारा। इस दोरान टीम ने मौके से नकली मेगी मसाला की पैकिंग कर बाजारों में बेचे जा रहे पैकेत भी परामद किये. फूर्ड एंड सेफटी विभाग ने मौके से बरामद किये गए मेगी मसाले की पैकिंग के सेंपल जाच के लिए फेज दिया है. यहां पर भी सेम मसला था नकली जो विदाउट एनी लाइसेंस यहां पर पैक कर रहे थे मैगी मसाला की जो सीजनी होती है तो लगबग 20,000 के आसपास यहां जो पैकेट हमें बरामद हुए हैं जो 5 ग्राम के पैकेट होते हैं यह भी बिल्कुल सेम वैसा ही मामला है ना लाइ पैकेट का एक्ट है और जो भी धाराएं हैं 420 वगर हर तरह की पुलिस कारवाई अपनी कर रही है और मोके से हमने सेंपल उठा ली है बहरहार पुलिस और फूड एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट ने परिदाबाद में बड़ी कारवाई कर बड़ी सफलता हासल की है से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन देवाद